अगर आपकी मशीन भी इस तरह का टाँका देती है, ऊपर या नीचे खराब चलती है तो ये दो मिनट का वीडियो आप देख लीजिए। देखिए, सबसे पहले मैंने इन दोनों ही टाँकों को इस तरह से सेट किया हुआ है कि अगर इनको खींचते हैं तो ये बिल्कुल एक ही साथ खींच रहे हैं। इसका मतलब हमने इसकी प्रॉपर सेटिंग की हुई है और इसको जब हम चलाकर देखेंगे तो ये बिल्कुल सही चलेगी। लेकिन जब ऊपर या नीचे ख़राब चलेगी उसका कारण देखिए क्या होता है। शुरुआत में मैं आपको यहाँ पर सिंपल इसको चला करके दिखा रही हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने मोटा टाँका किया हुआ है वैसे तो, बट देखिए सिलाई बिल्कुल ठीक आ रही है यहाँ पर। अब मैं इसमें कुछ चेंजिंग करूँगी जिससे आपको पता चल सके कि ये कैसा क्यों होता है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा टेंशन होता है इसको हम पहले लूज़ कर देते हैं, काफ़ी लूज़ कर देते हैं, धागे को काफ़ी लूज़ कर छोड़ देते हैं यहाँ पर। और अब मैं आपको यहाँ पर सिलाई चला करके दिखाती हूँ। देखिए ऊपर तो सिलाई बिल्कुल ठीक दिखाई देगी आपको, लेकिन नीचे वाले जब हिस्से में जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारी सिलाई बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। देखिए इस तरह से आपकी सिलाई आ रही होगी। तो बहुत ज़्यादा लोगों की प्रॉब्लम होती है कि हमारी सिलाई इस तरह से ख़राब आती है। तो इसका कारण आपने जैसे देखा होगा, हमने अगर टेंशन वायर को लूज़ रखा हुआ है, अगर आपकी यहाँ से टाँका लूज़ है तो आपकी सिलाई ख़राब आएगी। यानी कि ऊपर वाले हिस्से में अगर आपकी प्रॉब्लम है कुछ तो नीचे वाला टाँका आपका ख़राब आएगा। तो इसको फिर से वहीं पर आपको फिक्स कर देना है जिस तरह से पहले दे था। और मैंने धागे को यहाँ पर टाइट कर दिया है, तो अब मैं यहाँ पर आपको चला करके दिखा रही हूँ। ये देखिए जो थर्ड वाली लाइन है ये अभी हमने जो लगाई है उसको आप देख सकते हो, पहले से काफ़ी इंप्रूव हो चुकी है। इसी तरह से आपको धागे को सेट कर करके देखना है और जहाँ पर आपकी स्टिचिंग बिल्कुल ठीक आ जाए तो आपको वहीं पर उसको फिक्स कर देना है। अब नेक्स्ट मैं बताऊंगी जब ऊपर वाला धागा अगर आपका ख़राब आता है तो उसका क्या कारण होता है। तो देखिए ऊपर वाले धागे का कारण होता है हमारी स्टल और बोबिन। देखिए यहाँ पर हमारी जो बॉबिन का केस है यहाँ पर दो आपको स्क्रू दिखाई देंगे छोटे छोटे बिल्कुल। तो इनको मैं आपको लूज़ करके दिखाती हूँ। अभी तक तो ये ठीक है, बिल्कुल मैंने अच्छे से फिक्स किया हुआ है, बट अभी मैं इसको आपको हल्का सा लूज़ करके इसको दिखाती हूँ, तब इसमें कैसी आपकी स्टिचिंग आएगी। लूज़ करके हम इसके अंदर जो है डाल देते हैं अब ये हमारी बॉबिन को। देखिए धागा काफ़ी ज़्यादा लूज हो चुका है, तो इस तरह से लूज़ होगा तो हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे किस तरह से हमारी सिलाई आएगी। देखिए कुछ खिंचाव भी आएगा और थोड़ा सा सिलाई भी बिल्कुल ख़राब आएगी। मैं आपको पास से दिखाती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखिए जो ये फोर्थ नंबर वाली है, ये वाली लाइन है। देखिए टाँके दिखाई दे रहे होंगे आपको, ऊपर ऊपर से आ गए हैं टाँके, पूरा अच्छे से नीचे तक टाँका नहीं गया है, यानी कि प्रॉब्लम हमारे ऊपर वाले धागे में आ गई है। तो ये प्रॉब्लम कब आई है? जब हमारा स्टल वाला धागा लूज़ है। यानी कि अगर आपका स्टल वाला धागा लूज़ है तो प्रॉब्लम आपको ऊपर वाले हिस्से में आएगी, और अगर आपका टेंशन वाला लूज़ है तो नीचे आएगी। अब मैं इसको फिर से फिक्स कर देती हूँ पहले की तरह ही, फिर आप देखिएगा ये बिल्कुल सही चलेगा जैसे कि बिल्कुल शुरुआत में हमारा ये चल रहा था। ये फिक्स कर दिया है। अब चला करके देखते हैं हम नेक्स्ट वाली सिलाई, और अच्छे से देखिए ये बिल्कुल फिक्स हो गया है। एक सिलाई यहाँ पर आपको लगा करके दिखाते हैं।
ये देखिए, ऊपर और नीचे वाले हिस्सों में आप देख सकते हैं पहले से कितना इम्प्रूव हो गया है ये। जो आप देख रहे हैं, ये फोर्थ नंबर वाली सिलाई, ये फिफ्थ वाली है, ये फोर्थ वाली है। देखिए कितनी ख़राब थी ये ये वाली। इन दोनों में फ़र्क आपको खुद ही दिख दिख जाएगा। तो आपको शायद समझ आ गया होगा कि अगर नीचे वाली आपको धागा ख़राब है तो यहाँ पर आपको धागे को फिक्स करना है, लूज़ या टाइट करके देख लेना है। और अगर ऊपर वाली सिलाई ख़राब आ रही है तो आपको नीचे बोबिन को फिक्स कर देना है। तो दोनों धागे जब तक फिक्स नहीं होंगे, एक ही साथ नहीं खींचेंगे, तब तक आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी। तो इस तरह से अपनी प्रॉब्लम को आप चुटकियों में सोल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं पसंद आया होगा।